यवतमाल के भारत नकरी से शादी के चार महिने बाद नई नवेली दुलहन को ससुराल वालों ने जिन्दा जला देने की घटना सामने आई गहें रुकईया गुजरात के सूरत संजयनगर बार्डोली निवासी है उसकी शादी यवतमाल के असलम इजराईल शेक के साथ चार महा पहले हुई यवतमाल के भारत नगरी भोसा रोडस दीद 21 सितंबर की राद 11 बजे पतनी रुकईया को उनके पती असलम इजराईल शेक सास साफिया ने लड़की के हाथ पगड़ कर रखे और ननद, रुकसार, नन्दोई, हली दोनों ने लड़की के चहरे पर ज्वलंत पदार्त डाला जिससे रुकईया का चहरा, छाती, पीट का उपर का हिस्सा बुरी तरह से जल गया घायल रुकईया को राद भर घर में ही रखा गया आरुपियों ने दूसरे दिन डर के मारे सुबह 11 बजे लाइफलाइन कैंसर होस्पिटल यवतमाल में एडमिट किया जहां इसका कोई उप्चार नहीं हो रहा था तब लड़की के परिजनों ने 23 सितंबर की राद 10 बजे नापपुर के मेडिकल होस्पिटल में एडमिट करवाया लड़की के पिता हमित दाउप शेक इन्होंने लड़की को देखते हुए पुलिस में केस दर्च कर आई आरोपी पती असलम इसराइल शेक, साज साफिया, नंदा रुकसार, नंदोई हलिम सभी फरार है पुलिस आगे की जाजकर आरोपियों का पता लगाने में चुटी है का इसराइल देखते हुए प्योन में, भाते हो आरोपी आएल आरे, तो को आयको आरोबव बाएन अन्दई मंने दाले हैं साथ में अगारिती जींदारी से बाएन्दवी इतनी जीए वेुच्ट आ यादवार करके अजीनीननन साचता अजीन नंदई अज़ीने अजनीनर नंदई दाले हैं अज़ी ताइजाओ दाले हैं नानन नम्दाईने, क्या दाले क्या वाले कहो दो है सोई भी थे, अरे ससरा हूँ, शाली ठूट मारी क्यूं आतर ठूट जो रहा दोलना थे, ससरा, और मुझे सब को लगाते थे, वोलते थे, साउन आरे लाहूल के साथ मुड़ाई थे रहा, कोई जाने आने ने देटे थे, क है, मैं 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 किचयो रहत मुई averaging जाने गदीन है, नाई हो उनकी दावाट थे, हो अरतता है। कोई ने ताहिए को साहरे के खेली जिसलों के तरफ पर रिदी उनका दवान था है रहा है दवान हवी हईया का अधिया का और असलोंगा महाराश्य डिवी 24 के लिए सहीयद मतीन यवत मार सचिन लाइफस्टाइल मानसुन ओफर कम से कम दाम में कपड़े वो भी कॉलिटी के साथ कपड़ों की खरीदी पर डबल धमा का ओफर बाई वन गेट वन फ्री के साथ साथ अब कपड़ों की खरीदी पर 50% की छूट सचिन लाइफ स्टाइल का धूम धड़ा का सेल जहां मिलेंगे संपुर्ण कपड़े बचपन से लेकर पशपन तक तो देर किस बात की पहले आईए पहले पाए सचिन लाइफ स्टाइल रमानगर शताबदी चौग बेलत रोडी रोड नाकपूर